और around 1000 में आप 2-3 लोग असानी से AC रूम में रुख सकते हैं और even 800 रुपे में सिर्फ non-AC में रुख सकते हैं व्यू आपको हर एक रूम से मिलेगा जैसे आप तो गाइस यह हमारा परस्टे का रूम था जो हमने रिष्टिकेश में लिया था आपको मैं यहां से अपनी वालकेनी का व्यू दिखाता हूं और इधर नौन-AC रूम से हैं जो कि आपको नीचे वाली फ्लोर पे भी नौन-AC रूम मिल जाएंगे उपर वाली से यह हमारी प्रोपर्टी थी वामिका हूंस्टे इसका नंबर तो दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह व्यू के शौकीन है और इस तरह के खुब्सूरत नजारों में इन वादियों में रहना चाहते हैं और एक बहुत ही कम प्राइज में और बहुत ही खुब्सूरत प्रोपर प्राइजिंग की बात करूँ तो प्राइजिंग यहां पर बहुत ही कम होने वाली है यहां का आप जो एक हजार रुपे हैं और आपके तीन लोग रुके थे और एक एक्स्ट्रा मैट्रेस के साथ फिर भी उन्होंने हमसे कोई एक्स्ट्रा चाज नहीं करेंगे तो जरूर से वह नेगोशियेट कर देंगे और आराउंड 1,000 में आप दो से तीन लोग असानी से एसी रूम में रुक सकते हैं और एवन आट सो रुपे में सिर्फ नौन एसी में रुक सकते हैं व्यू आपको हर एक रूम से मिलेगा जैसे आप यह मेरे व्यूस देख रहे हैं बाकी म है हमारा फिर्स दे का रूम था जो हमने रिशिकेश में लिया था रूम कम होमस्टे है और अगर कोई भी लॉंग ट्रिप के लिए आ रहा है यहां पर या लाइक 15 देश के लिए वन मन्त के लिए अगर कोई आता है तो यह बहुत ही बेस्ट और सबसे अफॉर्डिबल होमस अब आपको मैं यहां से अपनी बालकनी का व्यू दिखाता हूं और प्राइज का मतलब यह बिल्कुल ना समझे कि यहां पर व्यू नहीं मिलेगा आप अगर देखेंगे तो आपको बालकनी से अच्छा कासा व्यू मिलता है चारो तरफ का आगे माउंटेंस हैं राइट सा पर आप एंजॉय कर सकते हैं चत भी बहुत ही खुबसूरत है चारो तरफ आपको माउंटेंस ही देखने को मिलेंगे व्यू भी बहुत अच्छा है और प्रॉपर्टी भी बहुत अच्छी है इनके पास इसी तरह के वही रूम है आप लॉंग स्टे के लिए लेंगे तो का अधर लगा हुआ है इनके पास तो भी आप यहां आके उजाए कर सकते हैं अरे दोनों रूम्स की बालकिनी है और यह बालकिनी से कुछ नजारे हैं जो आपने देखे होंगे पहले भी मैंने आपको दिखाता हूं इसमें अगर आप लॉंग स्टे नहीं आ रहे तो आप इस आप देख सकते हैं साथी आपको हर एक फ्लोर पर वाइफाय मिल जाएगा तो आपको नेट की भी कोई टेंशन लेने के जरुवत नहीं है पानी है कॉम्पलिमेंटरी चाए भाया लोग सर्फ करते हैं जो आप इंजाए कर सकते हैं तो दोस्तों यह मेरा रूम था जहां मैं इसी का दूसरे एसी रूम से कुछ इस तर इसे सब में आपको एक किचन मिल जाता है अगर आप रॉपटी ओनर से बोलेंगे तो वो डेफिनेटली आपको किचन के लिए अफ्लाइंस प्रवाइड कर देंगे यह भी एसी रूम है रूम की अभी क्लीनिंग हो रही है रूम आपको बहुत इक अप्सिर्थ बहुत फक्राइड मिलते हैं आर यहाँ पर भी आपका एक रूम है जो की एसी रूम है और इक रूम सेंच मिलवाइद को नीचे वाली प्लोर पे भी और उपर वाली सब तॉक पे आपको ज़ादा सारे तरूम से मिलेंगें और आई झाल झाल